हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to study point JK, myself Shoaib. तो गाइज़ आज हमारा मॉक टेस्ट रहेगा जनरल इंग्लिश के ऊपर, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, हमने इंग्लिश के ऊपर और भी मॉक टेस्ट जो है वो कनेक्ट करे हुए हैं। अगर आप में से किसी ने वो वीडियोस नहीं देखे तो आपके लिए मैं लिंक दे दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जो है इस चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में भी जा सकते हैं, ठीक है। बाकी आज यहाँ पे आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस ट्वेंटी देखने को मिलेंगे। यहाँ पे हमने इसका लेवल बैलेंस रखा है, आपको यहाँ पे इजी क्वेश्चंस भी मिलेंगे, मॉडरेट भी मिलेंगे, आपको यहाँ पे डिफिकल्ट भी कुछ मिल सकते हैं, ठीक है। तो बाकी लास्ट पे जो है आपको अपना स्कोर बताना है कि ट्वेंटी में से आपका कितना स्कोर है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो आप ट्वेंटी में से अपना स्कोर बताओगे ना, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग को भी ऐड करोगे, ठीक है। इस डिडक्शन के बाद जो है आप बताओगे कि आपका ट्वेंटी में से क्या स्कोर रहा है, ताकि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपकी एग्जाम की जो है वो प्रिपरेशन कहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद आप हमारे साथ यहाँ पे जो लाइव जुड़े हो गाइज, इस सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दो ताकि यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज़्यादा हो जाएं। बाकी मेक श्योर हो जाए आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हुआ है ताकि इस तरह की जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हमारे एंड से आएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। टेलीग्राम पे भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, there are dash brothers but neither of them take care of their parents, ठीक है। बताएं यहाँ पे जो आपका कौन सा जो है राइट ऑप्शन है। ए आपका यहाँ पे टू, बी एफ यू, उसके बाद सी आपका यहाँ पे मैनी, उसके बाद डी आपका यहाँ पे सम। बताओ यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन का जो है राइट आंसर क्या होगा, बताओ। बात करें गाइस यहाँ पे इसके करेक्ट आंसर की, तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए यानी कि टू, ठीक है। देयर आर टू ब्रदर्स, ठीक है। यहाँ पे ब्रदर्स है यानी कि आपका ये प्लूरल काउंटेबल है, ठीक है। सम तो यहाँ पे नहीं आएगा, सम आपका किसके साथ आता है, अनकाउंटेबल के साथ, ठीक है। मैनी भी यहाँ पे अप्रोप्रिएट नहीं है, इसी तरह फ्यू भी यहाँ पे अप्रोप्रिएट नहीं है, नेगेटिव सेंस में यहाँ पे बात नहीं हुई थी, ठीक है। यहाँ तक जो बात है वो पॉजिटिव सेंस में है कि दो ब्रदर्स हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पे जो है हमारा टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखो अब कैंडिडेट्स को जो है वो आ फ्यू में, ठीक है, उसके बाद फ्यू में और उसके बाद ए लिटिल में कंफ्यूजन रहता है, तो देख लो इनका यूजेज क्या है, ठीक है। देखो सबसे पहले बात करें ए फ्यू की, ठीक है। मैं आपको बता दूं जो आपका ये ए फ्यू है ये यूज़ होता है किसके साथ, used with plural countable nouns के साथ, ठीक है। प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ आपका ए फ्यू यूज़ होता है, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ए फ्यू जो है ये क्या इंडिकेट करता है, ये इंडिकेट करता है स्मॉल नंबर, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बट पॉजिटिव सेंस में ये जो है बात करता है, ठीक है। ए फ्यू स्मॉल नंबर को इंडिकेट करता है बट पॉजिटिव सेंस में। अब एग्जांपल देख लो, इसकी एग्जांपल क्या है, जैसे I have A few friend, a few friends, यहाँ पे प्लूरल आएगा, ठीक है, कमिंग ओवर। तो यहाँ पे पॉजिटिव सेंस में बात हो रही है, ठीक है, यहाँ पे क्या बात हो रही है पॉजिटिव सेंस में कि I have a few friends, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो फ्यू है आपका, इसका यूजेज कैसे है आपका, ये भी जो है प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ यूज़ होता है, लेकिन जो आपका ये फ्यू है, ठीक है, ये नेगेटिव सेंस में बात करता है, ठीक है, आपका ये फ्यू नेगेटिव सेंस में बात करता है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें इसकी एग्जाम्पल की, एग्जाम्पल इसकी क्या बनेगी, जैसे few people attended the meeting, ठीक है, यहाँ पे है कि कुछ ही जो है लोगों ने क्या करा, मीटिंग, मीटिंग को अटेंड करा, ठीक है। तो यहाँ पे जो बात हुई है वो नेगेटिव सेंस में हुई है, इसलिए हमने यहाँ पे फ्यू को यूज़ किया, ठीक है। हम यहाँ पे ए फ्यू नहीं यूज़ करते, ए फ्यू यहाँ पे हम नहीं यूज़ कर सकते, क्यों? क्योंकि ए फ्यू का मैंने आपको बताया ये पॉजिटिव सेंस में यूज़ होता है, ठीक है। नो डाउट ये भी आपका प्लूरल जो है, आपका ए फ्यू जो है प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ यूज़ होता है, और जो आपका फ्यू है ये भी आपका प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ यूज़ होता है, बट जो आपका आ फ्यू है ये किसके साथ यूज़ होता है, आपका पॉजिटिव सेंस में यूज़ होता है। उसके बाद जो आपका ये फ्यू है ये आपका नेगेटिव सेंस में यूज़ होता है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें यहाँ पे आ लिटिल की, देखो आपका जो ए लिटिल है ये यूज़ होता है किसके साथ, आपका अनकाउंटेबल नाउन के साथ, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अनकाउंटेबल नाउन के साथ आपका क्या यूज़ होगा, आपका ए लिटिल यूज़ होगा, ठीक है। ये भी इंडिकेट करता है स्मॉल अमाउंट को, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये भी इंडिकेट करता है स्मॉल अमाउंट को, और ये भी जो है आपका, अगर बात करें यहाँ पे इसकी कनोटेशन की, तो ये भी पॉजिटिव सेंस में ही यूज़ होता है, ठीक है। अब एग्जांपल की बात करें तो जैसे there is a little sugar, ठीक है, यहाँ पे आपका शुगर क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसलिए हमने यहाँ पे लिटिल यूज़ किया, ठीक है, इन द जार. बात करेंगे यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे look dash these passengers dash for a bus, ठीक है। ऑप्शन से आपके यहाँ पे आर वेटिंग, उसके बाद बी आपका यहाँ पे है आर वेटिंग, ठीक है। यहाँ पे स्पेलिंग में चेंज है, हम यहाँ पे थोड़ा और चेंज कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम कर देते हैं बीइंग वेटेड, ठीक है। सी आपका यहाँ पे आर बीइंग वेट, उसके बाद डी आपका यहाँ पे वेटिंग। बताओ सेकंड क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। जितने आप हमारे साथ यहाँ पे लाइव जुड़े हो सारे यहाँ पे आंसर करो, बताओ। देखो डी आपका यहाँ पे एलिमिनेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे सी की आर बीइंग वेट, ठीक है, ये भी एलिमिनेट हो जाता है, ठीक है। आर बीइंग वेटेड यहाँ पे पैसे में नहीं आएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका आर वेटिंग, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन किया जा रहा है look are these passengers waiting for a bus, ठीक है।
ये ऑप्शन यहाँ पे जो है वो सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। बात करें यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन की, थर्ड क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है they dash to buy a boat for years and finally they dash enough money, ठीक है। Option A I have been hoping, have saved, hope saved, were hoping, are saving, are hoping save. बताओ यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, बताओ गाइस। गाइस सेशन लाइक भी कर दो, ठीक है। देखो यहाँ पे है they dash to buy a boat for years, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा परफेक्ट कंटिन्यूस आएगा, तो परफेक्ट कंटिन्यूस हमारा किसमें है, ऑप्शन ए में, ठीक है। हैव बीन होपिंग, ठीक है, they have been hoping to buy a boat for years, okay, and finally they have saved enough money, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन का हमारे यहाँ पे राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए। बात करें यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन की, फोर्थ क्वेश्चन हमारे यहाँ पे use appropriate verb form to fill in the blank, ठीक है। जेन डैश फॉर मी, ठीक है, आपको यहाँ पे बताना है वेट की वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी, ठीक है। व्हेन आई डैश, और यहाँ पे बताना है अराइव जो है आपका यहाँ पे वर्ड, इसमें भी वर्ब की कौन सी फॉर्म यहाँ यहाँ पे यूज़ होगी, ठीक है। Was waiting arrived, was waiting was arriving, यहाँ पे उसके बाद है वेटेड अराइव्ड, उसके बाद है हैव वेटेड हैव अराइव्ड। बताओ यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आपके यहाँ पे दो पास्ट इवेंट्स हैं, ठीक है, और रूल क्या कहता है, एक पास्ट इवेंट को पास्ट कंटिन्यूस में होना पड़ता है और एक एक इवेंट को किस में होना पड़ता है, सिंपल पास्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शंस में देख लें, आपका जो ऑप्शन ए है यहाँ पे वॉज वेटिंग, ठीक है, पास्ट कंटिन्यूस में, उसके बाद यहाँ पे देख लें अराइव्ड, उसके बाद ये आपका किस में है, सिंपल पास्ट में, तो यही इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए, ठीक है, यानी कि Jane was waiting for me when I arrived, ठीक है। बात करें यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन की, in 1951 the people of the Gold Coast dash for the Iran government and shortly afterwards they dash their country as Ghana. बताओ वोट आर रिमेनिंग, ठीक है, वोट रीनेम्ड, उसके बाद हैव वोटेड, वर रीनेमिंग, उसके बाद आर वोटिंग या रीनेम्ड। बताओ बताओ यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। 1951 की बात की जा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा हैव भी नहीं आएगा, आर यहाँ पे वोटिंग ये भी नहीं आएगा। उसके बाद देख लें यहाँ पे सिंपल है, यहाँ पे आपका वर्ब की बेस फॉर्म यूज़ हुई है, ठीक है, यहाँ पे आपका ऑप्शन ए भी एलिमिनेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे बी ऑप्शन की, तो यही आपका करेक्ट है, ठीक है, यानी कि in 1951 the people of the Gold Coast voted for the Iran government and shortly afterwards they renamed, ठीक है, they renamed their country as Ghana, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर किया ऑप्शन बी। बात करें यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन की, केट एट, ठीक है, dash meat with dash vegetables for dash second course. बताओ यहाँ पे ये आपका आर्टिकल्स में से है, ठीक है, ऑप्शंस यहाँ पे रीड कर लो और बताओ यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा। आपका यहाँ पे ये जो वेजिटेबल्स है, ठीक है, ये आपका प्लूरल कॉमन नाउन है, ठीक है, आपका यहाँ पे ये प्लूरल कॉमन नाउन है, तो यहाँ पे जो है आपका आर्टिकल नहीं आएगा, ये भी आपको बता दूं मैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये जो आप मीट देख रहे हो, यहाँ पे मील की बात की जा रही है, ठीक है, ओके। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब भी कभी नेम ऑफ मील होगा, जैसे डिनर हो गया, लंच हो गया, ठीक है, तो इसके साथ भी हमारा यहाँ पे आर्टिकल नहीं यूज़ होगा, तो यहाँ पे भी हमारा कोई आर्टिकल नहीं आएगा। तो यहाँ पे फॉर डैश सेकंड कोर्स, तो यहाँ पे हमारी डेफिनेट बात हो रही है, तो यहाँ पे हमारा डेफिनेट आर्टिकल दा आएगा, ठीक है। नो आर्टिकल, नो आर्टिकल, उसके बाद दा, देख लें ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, नो आर्टिकल, ठीक है। Kate ate meat with vegetables for the second course, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लें सेवन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, we wanted to catch some fish but we only caught dash octopus. बताओ यहाँ पे आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, ए एंड द या नन ऑफ this, बताओ। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे एलिमिनेट हो जाता है, ठीक है, क्यों, यहाँ पे जो है आप ऑक्टोपस की कोई डेफिनेट बात नहीं कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आपका ए या एन में से अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे ऑक्टोपस की साउंड को चेक करो तो आपकी यहाँ पे ये वॉवल साउंड है, तो वॉवल साउंड है तो यहाँ पे आपका जो है कौन सा अप्रोप्रिएट हो गया, ऑप्शन बी, यानी कि यहाँ पे जो है आपका क्या आएगा, एन आएगा, ठीक है। We wanted to catch some fish but we only caught an octopus, ठीक है। बात करें यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन की, तो एट्थ क्वेश्चन हमारा यहाँ पे चिल्ड्रन, ठीक है, चिल्ड्रन मेक अ नॉइस, तो यहाँ पे बताओ इसको चेंज करो, ये आपका एक्टिव वॉइस में, इसको आपने करना है पैसिव वॉइस में, बताओ। आपका ऑप्शन है आप यहाँ पे a noise was being made by the children, B आपका यहाँ पे noise is made by children, a noise was made by the children, a noise is being made by the children. बताओ बताओ यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे देख लें आपका ये सिंपल प्रेजेंट है, ठीक है, इज एम आर चाहिए आपको, ठीक है, वॉज वाला यहाँ पे बाहर कर दो, उसके बाद सी में भी यहाँ पे वॉज बाहर कर दो, उसके बाद यहाँ पे रीड करें B, noise is made by the children, ठीक है, देख लो यहाँ पे इज मेड है, यही इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। यहाँ पे जो बात करें डी ऑप्शन की, तो नॉइस इज बीइंग मेड, ठीक है, यहाँ पे बीइंग नहीं आएगा, ओके। तो यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका, ऑप्शन बी, ठीक है। उसके बाद करें यहाँ पे नाइन्थ क्वेश्चन की, did he accept your proposal, बताओ। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे had your proposal been accepted by him, B आपका यहाँ पे was your proposal accepted by him, उसके बाद सी आपका यहाँ पे could your proposal be accepted by him, was your proposal not accepted by him. बताओ बताओ यहाँ पे नाइन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
यहाँ पे डिड है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ हुई है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या चाहिए, वॉज वर चाहिए, ठीक है। आपका यहाँ पे ऑप्शन एलिमिनेट हो जाता है, यहाँ पे हैड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लें आपका यहाँ पे सी ऑप्शन में यहाँ पे कोड है, ये भी आपका एलिमिनेट हो जाता है। उसके बाद ऑप्शन बी यहाँ पे देख लें, was your proposal accepted by him, ठीक है, यही इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। उसके बाद डी ऑप्शन यहाँ पे देख लें, was your proposal not accepted by him, यहाँ पे नॉट की बात करी गई है, बट आप यहाँ पे अगर रीड करोगे, ठीक है, क्वेश्चन को यहाँ पे नॉट की बात नहीं करी गई है, इसलिए यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी एलिमिनेट हो जाता है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, was your proposal accepted by him, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लो टेंथ क्वेश्चन हमारा यहाँ पे क्या है, dash Vivek Express is dash fastest train in India. बताओ बताओ यहाँ पे आपका जो है कौन सा आर्टिकल आएगा, दा दा, उसके बाद आपका यहाँ पे बी में है ए ए, उसके बाद सी में आपका यहाँ पे है ए दा, उसके बाद डी में आपका यहाँ पे है ए और एन। बताओ यहाँ पे टेंथ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और गाइज मैंने आपको बताया कि जब आप अपना स्कोर बताओगे आपको ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग को भी ऐड कर देना है, ठीक है। उसके बाद बताओगे जो है आपका क्या स्कोर है। देखो यहाँ पे जो है स्पेसिफिक बात हो रही है विवेक एक्सप्रेस की, तो आपका यहाँ पे आर्टिकल दा आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपका सुपरलेटिव यूज़ हुआ है, तो आपका पता है जब आपका सुपरलेटिव यूज़ होता है तो आपका आर्टिकल दा यूज़ होता है, ठीक है। तो टेंथ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि the Vivek Express is the fastest train in India, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है eleventh question, they left their luggages at the railway station. Option से यहाँ पे दे लेफ्ट their luggages, उसके बाद एट द रेलवे स्टेशन, यहाँ पे आपको बताना है कौन से पार्ट में एरर है या नहीं है, ठीक है। अगर नहीं है तो यहाँ पे आपको डी मार्क करना है। तो बताओ इलेवंथ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखो यहाँ पे लगेजेस यूज़ हुए, ठीक है, लगेजेस नहीं होते, आपका यहाँ पे लगेज आएगा, तो एस यहाँ पे यूज़ नहीं होता लगेज के साथ, तो यहाँ पे एरर कौन से पार्ट में है, पार्ट बी में, ठीक है, ओके। बात करें यहाँ पे ट्वेल्थ क्वेश्चन की, ट्वेल्थ क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, have you handed dash your book the teacher asked the student. Option से आपके यहाँ पे इन टू बाई फोर, बताओ ये आपका प्रेपोजिशन में से है, ठीक है, बताओ यहाँ पे क्या आएगा। तो यहाँ पे आपका हैंडेड है, ठीक है, इसके साथ आपका कौन सा प्रेपोजिशन यूज़ किया जाता है, इन, ठीक है, टू नहीं होगा, बाई भी नहीं होगा, फॉर भी नहीं होगा, ठीक है। हैंड इन का मतलब क्या हो जाता है, हैंड इन का मतलब हो जाता है किसी चीज़ को जमा करना, ठीक है ना, या किसी चीज़ को सौंप देना, उसको हम बोलते हैं हैंड इन, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा अप्रोप्रिएट क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इन, ठीक है। हैंड इन के साथ क्या क्या यहाँ पे इन, ठीक है। Have you handed in your book, ठीक है, the teacher asked the student, ठीक है। बात करें यहाँ पे थर्टीन क्वेश्चन की, the staff cooperated dash the management to increase productivity, ठीक है। ऑप्शंस की बात करें यहाँ पे A with B for C by C D to, बताओ बताओ यहाँ पे थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। स्टाफ के कॉपरेशन की बात करी गई है, ठीक है, तो यहाँ पे कॉपरेटेड के साथ क्या आएगा आपका विद, ठीक है। The staff cooperated with the management to increase productivity, ठीक है। फॉर भी यहाँ पे अप्रोप्रिएट नहीं है, बी यहाँ पे नहीं, टू यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। बात करें यहाँ पे फोर्टीन क्वेश्चन की, don't miss dash any important points our teacher told us, बताओ यहाँ पे ब्लैंक में क्या आएगा, ऑन ऑफ इन आउट, बताओ। तो यहाँ पे आपका मिस है, ठीक है, मिस के साथ क्या आता है आपका आउट, ठीक है। Don't miss out any important points, ठीक है, our teacher told us, okay. बात करें यहाँ पे फिफ्टींथ क्वेश्चन की, she said that her brother was getting married, बताओ यहाँ पे इसका डायरेक्ट स्पीच क्या होगा और ये आपका इनडायरेक्ट में, ठीक है, आपको इसका डायरेक्ट बताना है, ठीक है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे she said her brother is getting married, B आपका यहाँ पे she told her brother is getting married, उसके बाद सी आपका यहाँ पे she said my brother is getting married, उसके बाद डी आपका यहाँ पे she said my brother was getting married. बताओ फिफ्टींथ क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे आपका इनडायरेक्ट में वॉज यूज हुआ है, ठीक है, तो डायरेक्ट में क्या होना होगा, डायरेक्ट में आपका इज हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लें ऑप्शन ए में भी आपका इज है, बी में भी इज है और यहाँ पे सी में भी इज है, डी आपका यहाँ पे एलिमिनेट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे वॉज है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो ए बी सी में से आपका कौन सा जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए में यहाँ पे हर ब्रदर है, हर नहीं होगा, ठीक है। बी में भी यहाँ पे हर ब्रदर है, हर नहीं होगा। सी में देख लें यहाँ पे माई ब्रदर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका ये माई है ये आपका क्या है, फर्स्ट पर्सन अकॉर्डिंग टू किसके चेंज होगा, ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। सब्जेक्ट में यहाँ पे शी है, शी के अकॉर्डिंग ही है यहाँ पे आपका हर आया हुआ है, ठीक है। तो सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि फिफ्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, option C, she said my brother is getting married, ठीक है। बात करें यहाँ पे सिक्सटीन क्वेश्चन की, और यहाँ पे ये भी देखो मैं किस अप्रोच के साथ क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। सेम अप्रोच जो है आपको भी जो यूज़ करनी है, ठीक है। उसके बाद जो है आपको अपना आंसर मिल जाएगा। इस तरह से ऑप्शंस को आपने एलिमिनेट भी करना है, ठीक है। सिक्सटीन क्वेश्चन है, the boy said who dare call you a thief, ठीक है। ऑप्शंस यहाँ पे रीड कर लो। The boy inquired who dare call him a thief, B आपका यहाँ पे the boy asked who called him a thief, C आपका यहाँ पे the boy told that who dare call him a thief, the boy wondered who dare call a thief. बताओ यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शंस को एलिमिनेट करो जो यहाँ पे एलिमिनेट हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे बॉय ने इंक्वायरी करा ना, ठीक है, तो यहाँ पे आपका इंक्वायरी सिर्फ ऑप्शन ए में, okay. The boy inquired who dare call him a thief, तो यहीं से जो है आपको आपका राइट आंसर मिल गया। सिक्सटीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन ए, ठीक है। बी यहाँ पे नहीं है, सी भी नहीं है, डी भी यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे आस्क्ड है, टोल्ड है, वंडर्ड है, अप्रोप्रिएट आपका यहाँ पे इंक्वायर्ड है, यहीं से हमारा जो है ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। बात करें यहाँ पे सेवनटीन क्वेश्चन की, she exclaimed with sorrow that was a very miserable plight. बताओ यहाँ पे ऑप्शंस को रीड करो, बताओ यहाँ पे सेवनटीन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। अगेन से यहाँ पे जो आपको क्वेश्चन दिया गया ना, ये आपका किसमें है, किसमें आपका ये इनडायरेक्ट स्पीच में है, ठीक है। आपको क्या बताना है, आपको बताना है इसका डायरेक्ट स्पीच क्या होगा, बताओ। इनडायरेक्ट में यहाँ पे देख लो अगेन से वॉज यूज हुए, ठीक है। तो आपको क्या चाहिए, इज चाहिए, तो वो आपको यहाँ पे सारे ऑप्शंस में मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे सी में भी है और डी में भी है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे कैसे एलिमिनेट करोगे और ऑप्शंस को। यहाँ पे ऑप्शन ए में यहाँ पे पीटी है, यहाँ पे क्या था प्लाइट, तो ऑप्शन ए भी एलिमिनेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे बी की, ठीक है, यहाँ पे मिस्ट्री है, तो मिस्ट्री यहाँ पे यूज़ ही नहीं हुआ है क्वेश्चन में, तो ये भी आपको यहाँ पे एलिमिनेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे ऑप्शन सी की, माइजरेबल साइट है, साइट यहाँ पे यूज़ ही नहीं, यहाँ पे प्लाइट बोला गया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन सी भी एलिमिनेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे ऑप्शन डी की, यहाँ पे लिखा हुआ है she said what a miserable plight it is, तो यही हमारा है करेक्ट आंसर, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन डी, ठीक है। बताओ फ्रेजेस में से आपको यहाँ पे आप क्वेश्चन दिख रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है फ्रेज को, ठीक है। Did you enjoy watching the movie, बताओ नाउन फ्रेज है, एडजेक्टिव फ्रेज है, एडवर्ब फ्रेज है या नन ऑफ this, बताओ।
यहाँ पे वर्ड की सेंस में बात हो रही है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, यानी कि ये क्या हमारा नाउन फ्रेज, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पे नाइनटीन क्वेश्चन की, pick out the clause in the following sentence, ठीक है। I do not know whether he will come tomorrow, आपको यहाँ पे क्लॉज को बताना है, ओके। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे I do not know, B आपका यहाँ पे whether he will come tomorrow, उसके बाद सी आपका यहाँ पे डू नॉट नो वेदर, उसके बाद डी आपका यहाँ पे ही विल कम टुमारो। बताओ, ये आपका जो क्वेश्चन है ना स्टॉक असिस्टेंट का क्वेश्चन है, ठीक है। स्टॉक असिस्टेंट का पेपर कब हुआ था? 2024 अभी हुआ था ना, ठीक है। बताओ, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया होगा उनको तो इसका आंसर पता होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपको ऑप्शन बी, ठीक है। यहाँ पे क्लॉज का बताना था तो आपको यहाँ पे क्लॉज कौन सा है, whether he will come tomorrow, ठीक है। तो यहाँ पे नाइनटीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन बी। तो बताओ अब यहाँ पे आपको बताना है ट्राइवियल का एंटोनियम क्या होगा, सीरियस, इंट्रिकेट, काल्म या डैनिटी। बताओ ट्राइवियल का मतलब क्या हो गया, लिटिल वैल्यू कह सकते हो आप, ठीक है। किसी चीज़ की लिटिल वैल्यू हो या किसी चीज़ की कम इंपॉर्टेंस हो, ठीक है ना, तो उसको हम क्या कहते हैं, ट्राइवियल, ठीक है। अब बताओ इसका एंटोनियम पूछा हुआ है, बताओ। ऑप्शन ए सीरियस, ठीक है। यहाँ पे एंटोनियम पूछा है तो इसका जो है आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है। इसी के साथ हमारा सेशन एंड होता है। उसके बाद गाइस आप, आप बताओगे कि आपका ट्वेंटी में से क्या स्कोर रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था। तो बाकी जो है टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना, वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट हमारा कौन सा मॉक टेस्ट होगा, ठीक है। तो आ, बाकी आपको आज का हमारा ये सेशन कैसा लगा लाइक करके भी आप बताएंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं आपने उसको याद रखना है, ठीक है। किस तरह से अपने ऑप्शन तक पहुँचना है ये भी आपको यहाँ पे मैं बताता हूँ, ठीक है। अप्रोच क्या होनी चाहिए, किस तरह से ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी थैंक यू गाइज, बाय।